दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। मेरे वीडियो सबसे पहले प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल को यहाँ सब्सक्राइब कीजिए और बगल में जो घंटी है उसमें परमिशन ऑन कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करता रहूँ सबसे पहले आप सभी तक नोटिफिकेशन पहुँचता रहे। तो देखिए, यहाँ आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि जो आपका Sant gahira Guru यूनिवर्सिटी है विश्वविद्यालय, जिसका आपका परीक्षा एग्जाम डेट आ चुका है, ठीक ना, स्नातक का। लेकिन ये महत्वपूर्ण नहीं है कि एग्जाम डेट आ गया है, वो तो आप सभी को, अधिकांश लोग को पता होगा कि एग्जाम डेट आ गया है और कब से है। लेकिन महत्वपूर्ण ये है कि आपको एग्जाम कैसे देना है, परीक्षा कैसे देना है, कहाँ पर देना है और कैसे आपको जमा करना है या फिर आपको ऑनलाइन पीडीएफ बनाकर सेंड करना है, सारी चीज़ की इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में देखेंगे जानकारी। तो वीडियो पूरा शुरू से अंत तक देखिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक। उसके बाद आपको जो भी डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक। तो यहाँ से देख सकते हैं, पहले हम परीक्षा डेट के बारे में जान लेते हैं। Sant Gahira Guru university Sarguja Ambikapur Chhattisgarh की तरफ से छब्बीस जून दो हज़ार इक्कीस कल ही आपका आया हुआ है। नहीं, ये आपका सभी के लिए है। देख सकते हैं, स्नातक स्तर के वार्षिक परीक्षा, स्नातक स्तर मतलब ग्रेजुएशन का स्नातक वार्षिक परीक्षा आपका होना है। दो हज़ार बीस इक्कीस के नियमित स्वाध्यायी अनुत्तीर्ण भूतपूर्व परीक्षार्थी जिन्होंने ऑनलाइन माध्यम से परीक्षा फॉर्म भरा है, उनका परीक्षा विश्वविद्यालय द्वारा ऑनलाइन या ब्लेंडेड मोड के माध्यम से निर्धारित समय अनुसार घोषित की जाती है, ठीक। इसमें देखिए, सबसे पहले हम बी कॉम, बी सी ए, ठीक ना, शास्त्री, बी ए, बी एस सी, ठीक ना, बी एस सी अंतिम वर्ष और बी एस सी गृह विज्ञान सभी का ये अंतिम वर्ष का है, फाइनल ईयर का, जो जिसका आपका पेपर है। परीक्षा का दिनांक बारह जुलाई दो हज़ार इक्कीस सोमवार से आपका पेपर होना है, ठीक ना। यहाँ देख सकते हैं आपका बी कॉम, बी सी ए और शास्त्री वाले जो हैं उनका नौ बजे से होगा, बाकी बी ए अंतिम वर्ष के जो हैं उनका बारह बजे से होगा और बी एस सी फाइनल ईयर और बी एस सी गृह विज्ञान वाले हैं उनका तीन बजे से होगा, ठीक। और आपको जमा करना है उत्तर पुस्तिका जाकर कॉलेज में अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को जमा करना है, ठीक। आगे आपको बताऊंगा अभी कैसे प्रवेश पत्र डाउनलोड करना है, आपको कैसे प्रश्न पत्र डाउनलोड करना है, आंसर शीट कहाँ से लेना है, सभी चीज़ के बारे में डिटेल से देखेंगे, ठीक। तो अट्ठाईस जुलाई को आपको आंसर शीट इसका जमा करना है और बारह जुलाई से आपका एग्जाम है। बी कॉम, बी सी ए, शास्त्री, ठीक ना, बी ए, बी एस सी और बी एस सी गृह विज्ञान सभी के द्वितीय वर्ष वाले जो हैं, दूसरे साल वाले सेकेंड ईयर वाले, उनका एग्जाम है तेरह जुलाई दो हज़ार इक्कीस को, ठीक ना। बी कॉम, बी सी ए और शास्त्री वालों का नौ बजे से, बी ए द्वितीय वर्ष का बारह बजे से और बी एस सी और बी एस सी गृह विज्ञान का तीन बजे से उनतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को इनको आंसर शीट आपका जमा करना है। उसी प्रकार जो प्रथम वर्ष वाले हैं सभी के बी कॉम, बी सी ए और शास्त्री, बी ए, बी एस सी और बी एस सी गृह विज्ञान सभी के जो फर्स्ट ईयर हैं प्रथम वर्ष वाले उनका पेपर है चौदह जुलाई दो हज़ार इक्कीस को, उनको जमा करना है तीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को। इसी प्रकार आपका है बी कॉम, बी सी ए और शास्त्री वालों का नौ बजे से पेपर है, बाकी आपका बी ए प्रथम वर्ष का बारह बजे से पेपर है और बी एस सी गृह विज्ञान और बी एस सी अंतिम वर्ष का तीन बजे से पेपर है। बाद में बात करें तो आपका बी पी ई भाग एक दो एक दो तीन चार और बीएड भाग एक व दो वालों का, बीबीए भाग एक दो तीन वालों का, बीए और बीएड भाग एक दो तीन चार सभी वालों का, ठीक। गुरुवार पंद्रह जुलाई 2021 से पेपर है, नौ बजे से आपका पेपर है, इकतीस जुलाई को आपको आंसर शीट जमा करना है। ये तो हो गए आपके परीक्षा दिनांक। अब आपको अभी बताऊंगा, देखते हैं कि कैसे आंसर शीट आपको डाउनलोड करना है, कहाँ से कहाँ जमा करना है, सारे चीज़ के बारे में देखते हैं। ये देखिए, जो कि परीक्षार्थियों के लिए सामान्य निर्देश आपके दिए हुए हैं। पहले आपका विश्वविद्यालय के अधिकृत एजेंसी द्वारा प्रश्न पत्र कॉलेज एवं छात्रों के लॉगिन आईडी पर अपलोड किया जाएगा, ठीक ना। प्रश्न पत्र, ठीक, विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर भी उपलब्ध रहेंगे। कोई असुविधा होने या प्रश्न पत्र प्राप्त नहीं होने की स्थिति में छात्र अपने महाविद्यालय परीक्षा केंद्र पर संपर्क कर सकते हैं। परीक्षा समय सारणी के अनुसार परीक्षा प्रारंभ होने के पूर्व प्रश्न पत्र संबंधित लॉगिन आईडी या वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगा। देखिए, प्रश्न पत्र जो आपका है, ठीक ना, वो आपके लॉगिन आईडी पर कॉलेज के जो वेबसाइट है उसमें अपना लॉगिन आईडी खोलेंगे तो उसमें भी आपका उपलब्ध रहेगा, और लॉगिन आईडी पे नहीं तो कॉलेज के मुख्य पेज पर जो है आपका, कॉलेज के साइट पर भी आपका जो कॉलेज का साइट क्या है W W dot S double G C G dot in, इस साइट पर भी आपका रहेगा, ठीक ना। प्रश्न पत्र दोनों जगह से आप डाउनलोड कर सकते हैं ना। प्रवेश पत्र आप इस साइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, W W dot S double G C G dot in, इस साइट से आपका परीक्षा से कुछ दिन पहले प्रवेश पत्र आपका आ जाएगा, एक सप्ताह पहले, ठीक ना। यहाँ देख सकते हैं आपको आंसर शीट के लिए क्या होना चाहिए, आपका ए फोर साइज का पेपर स्टेपल्ड कर उपयोग कर सकते हैं। जो आपका आंसर शीट होगा उसका पेपर आपका ए फोर साइज का होना चाहिए, उसमें आप नॉर्मल कॉपी भी यूज करते हैं और जो सदा पेज आता है फोटोकॉपी वाला उसको भी यूज कर सकते हैं, ठीक ना। और उसको स्टेपलर आपका मारना होगा। प्रत्येक प्रश्न पत्र के लिए अलग अलग उत्तर पुस्तिका आपको बनानी होगी। यदि आपका दस पेपर होगा तो दस उत्तर पुस्तिका आपको अलग अलग बनानी होगी, है ना। उत्तर पुस्तिका का जो कवर पेज है, ठीक ना, कवर पेज विश्वविद्यालय की वेबसाइट, इस वेबसाइट पर download answer sheet main page link को क्लिक कर डाउनलोड या प्रिंट कर उत्तर पुस्तिका के मुख्य पृष्ठ को प्रयुक्त करते हुए उत्तर पुस्तिका बनाकर उपयोग किया जा सकता है अथवा उत्तर पुस्तिका मुख्य मुख्य पृष्ठ के नमूना का छाया प्रति कराकर उपयोग किया जा सकता है, ठीक। जो उत्तर पुस्तिका का आपका पहला पेज है वो आपका इस साइड में किस नाम से रहेगा, download answer sheet main page, इस नाम से आपका रहेगा, ठीक ना, विश्वविद्यालय की वेबसाइट में। तो वहाँ से आप जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। एक ठो डाउनलोड करने के बाद आप उसका फोटोकॉपी भी निकलवा कर हर एक उत्तर पुस्तिका के पहले पेज में उसको लगाना है अच्छे से भर के, ठीक। यहाँ देख सकते हैं डाउनलोड क्वेश्चन पेपर लिंक को क्लिक करके अपना प्रश्न पत्र आप डाउनलोड करेंगे, ठीक ना, विश्वविद्यालय की वेबसाइट में। उसी प्रकार यहाँ महत्वपूर्ण बात है, देख सकते हैं कि प्रश्नों के उत्तर परीक्षार्थी घर पर ही लिखेंगे, ठीक ना। आपके प्रश्नों के उत्तर सभी को घर पर ही लिखना है। उत्तर पुस्तिका में परीक्षार्थी अपना रोल नंबर, नामांकन क्रमांक सभी कॉलम सही सही भरेंगे एवं स्पष्ट साफ अक्षरों में लिखेंगे। उत्तर पुस्तिका के अंतिम पृष्ठ पर रोल नंबर, नामांकन क्रमांक, कक्षा, विषय, प्रश्न पत्र एवं मोबाइल नंबर का उल्लेख करेंगे।
प्रथम पेज में तो आपको सभी चीज़ लिखना ही है, आपका जो भी रोल नंबर रहेगा, नामांकन क्रमांक, सभी को आप प्रथम पेज में अच्छे से भरना ही है। साथ ही आंसर शीट का जो आपका लास्ट पेज रहेगा, ठीक ना, अंतिम पेज रहेगा, जो उत्तर पुस्तिका का अंतिम पेज, उसमें भी आपको अपना रोल नंबर, नामांकन क्रमांक, कक्षा और विषय प्रमाण, विषय प्रश्न पत्र तथा मोबाइल नंबर का उल्लेख आपको करना है, ठीक ना। लास्ट पेज और पहले पेज दोनों में आपको लिखना है, एक बात ध्यान दीजिएगा, ठीक। यहाँ देखिए आपका प्रश्न पत्र वार परीक्षा उत्तर पुस्तिका लिफाफा तैयार कर संबंधित विद्यालय में जहां से परीक्षा फॉर्म भरा या केंद्र चुना है, कोविड नाइन्टीन से उत्पन्न परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए एवं शासन द्वारा दिए गए गाइडलाइन का पालन करते हुए परीक्षार्थी अपने उत्तर पुस्तिका परीक्षा की समाप्ति के पाँच दिवस के भीतर जमा कर सकते हैं। परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए उत्तर पुस्तिका स्पीड पोस्ट या कुरियर से भेजने की सुविधा को भी परीक्षार्थी को दिया जा सकता है। परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका जमा करने हेतु समस्त प्राचार्य से दिशा निर्देश प्राप्त कर जमा कर सकते हैं। मतलब जो आपका आंसर शीट जमा करना है वो आप अपने संबंधित कॉलेज में जाकर जमा कर सकते हैं जहां से परीक्षा फॉर्म भरा है, भरे हैं, ठीक ना। यदि परीक्षार्थियों की भीड़ बढ़ जाती है आंसर शीट जमा करने में तो स्पीड स्पीड पोस्ट या कुरियर के द्वारा भी आप भेज सकते हैं। उसकी जानकारी आपको आपके जो परीक्षा केंद्र है वहाँ के प्राचार्य से मिलेगी, ठीक ना। तो आपको पहले कॉलेज में जाके आंसर शीट जमा करना है। कोविड नाइन्टीन उपस्थित का जो गाइडलाइन है उसका पालन करते हुए परीक्षार्थी अपनी सुविधा के लिए उत्तर पुस्तिका की छाया प्रति करवा कर रख लेनी चाहिए। मतलब आप उत्तर पुस्तिका की छाया प्रति अपने प्रूफ के लिए रख सकते हैं। छाया प्रति नहीं रखेंगे तो मोबाइल में आप पीडीएफ बना कर रख लीजिएगा ताकि जो है कुछ भी हो जाए तो आप अपना पीडीएफ दिखा सकें, ठीक। उत्तर पुस्तिका हस्तलिखित मान्य होगा, कंप्यूटर द्वारा टाइप किया गया अथवा छाया प्रति वाले उत्तर पुस्तिका मान्य नहीं होगी। मतलब उत्तर पुस्तिका जो है आपका अपने हाथ से हैंड राइटिंग से लिखा हुआ होना चाहिए, कंप्यूटर द्वारा टाइप उत्तर पुस्तिका आपका मान्य नहीं होगा। एक कुलपति जी का साइन है, ठीक ना। मतलब यही दिशा निर्देश आपको देना था, ठीक ना। यही आपका मेन उद्देश्य था इस वीडियो का। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और whatsapp Group में आप ज्वाइन हो सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, ठीक। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।